आज हम देखेंगे अभाज्य गुणनखंडन से जुड़ी मिथ्या धारणा और साधारण गलतियाँ। मिथ्या धारणा एक, कौन सा गुणनखंड वृक्ष यानी फैक्टर ट्री तीस का अभाज्य गुणनखंडन यानी प्राइम फैक्टराइजेशन सही प्रकार से व्यक्त करता है? कई बार गुणनखंड वृक्ष व्यक्त करते समय युग्म ढूँढने के लिए योग की संक्रिया का प्रयोग किया जाता है। जैसे ऑप्शन एक में 10 और 20 का योग 30 है, इसी तरह 5 और 5 का योग 10 है। गुणनखंड वृक्ष को इस प्रकार से व्यक्त करना गलत है। सही समझ है कि किसी संख्या के लिए ऐसी संख्याएँ ढूंढी जाती है जिनके गुणन का परिणाम वह संख्या होती है। इस समझ से सही जवाब है ऑप्शन दूसरा। कई बार संख्या एक को भी गुणनखंड वृक्ष में शामिल कर लिया जाता है। यह समझना ज़रूरी है कि गुणनखंड वृक्ष अभाज्य गुणनखंडों को प्राप्त करने के लिए बनाया जाता है। एक न तो अभाज्य संख्या है, न ही भाज्य संख्या, इसलिए ऑप्शन तीन भी गलत जवाब है। अब आइए जानें अभाज्य गुणनखंडन से जुड़ी कुछ साधारण गलतियाँ। कई बार गुणनखंडन और अभाज्य गुणनखंडन को एक जैसा समझा जाता है। उदाहरण के लिए अगर कहा जाए 18 के अभाज्य गुणनखंड प्राप्त करें तो इसके लिए जवाब दिया जाता है एक, दो, तीन, छह, नौ और 18। इसी तरह अगर पूछा जाए 18 के गुणनखंड कौन से हैं तो इसे प्राप्त करने के लिए 18 का अभाज्य गुणनखंडन किया जाता है और जवाब दिया जाता है दो, तीन, तीन। सही समझ बनाने के लिए गुणनखंडन और अभाज्य गुणनखंडन में अंतर समझना जरूरी है। गुणनखंडन से प्राप्त होने वाले गुणनखंड अभाज्य और भाज्य दोनों भी हो सकते हैं, लेकिन अभाज्य गुणनखंडन से सिर्फ़ ऐसे गुणनखंड प्राप्त होते हैं जो अभाज्य होते हैं। आज हमने देखी अभाज्य गुणनखंडन से जुड़ी मिथ्या धारणा और साधारण गलतियाँ।